Hello students, welcome back. Previous class में हम लोगों ने स्टार्ट किया है यूनिट फोर, जिसमें हम फॉर्म्स ऑफ Market डिस्कस कर रहे हैं। Market किसे कहते हैं, बाज़ार के कितने प्रकार हैं, किस आधार पर, कौन से बेसिस पर हम Market को कितने कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं, ये सारी बातें हमारी प्रीवियस क्लास में कंप्लीट हो चुकी है। आपको बताया मैंने कि बाज़ार किसी भी प्लेस को Market बनाने के लिए फोर इंपॉर्टेंट फैक्टर्स का अवेलेबल होना ज़रूरी है, सेलर, बायर, प्रोडक्ट और प्राइस। इन चारों के बेसिस पर और on the basis of competition अगर हम बाज़ार के टाइप देख रहे हैं तो दो तरह के बाज़ार थे, परफेक्टली कॉम्पिटिटिव Market और इम्परफेक्टली कॉम्पिटिटिव Market. और इन सब के अंदर जितने भी कैटेगराइजेशन आते हैं, परफेक्टली कॉम्पिटिटिव का कोई फर्दर क्लासिफिकेशन नहीं है, लेकिन इम्परफेक्ट कॉम्पिटिटिव Market को हम फर्दर क्लासीफाई करते हैं into different types of Market. So उन सब में से हमें तीन टाइप ऑफ Market डिस्कस करना है। पहला जो टाइप है परफेक्टली कॉम्पिटिटिव Market, उसको, आ, उसके फीचर्स क्या-क्या है, किस तरह का बाजार होता है वो, ये सारी बातें हम लोगों ने प्रीवियस क्लास में कंप्लीट करी थी। हम लोगों ने बात किया था कि जो परफेक्टली कॉम्पिटिटिव Market होता है इसमें बहुत सारे सेलर्स होते हैं और वो सारे मिलके सिमिलर प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर रहे होते हैं, और जब बहुत सारे सेलर्स मिलके एक जैसा होमोजीनियस प्रोडक्ट बनाते हैं तो उनका प्राइस के ऊपर कोई भी कंट्रोल नहीं होता है। तो इस Market में सिंगल सेलर या फिर आप बोल सकते हैं firm, price of the product को, किसी भी कमोडिटी के प्राइस को इन्फ्लुएंस यानी कि प्रभावित, चेंज नहीं कर पाता है, इन्फ्लुएंस नहीं कर पाता है, कैन नॉट इन्फ्लुएंस। क्यों? बिकॉज प्राइस जो भी तय होगा इस बाज़ार में वो एक जैसा होगा, सभी फर्म्स को एक ही कीमत पर वस्तु को बेचना पड़ता है। तो सिंगल सेलर का या सिंगल फर्म का प्रोडक्ट के प्राइस पर कोई भी कंट्रोल नहीं होता, और अकॉर्डिंग टू दैट किसी भी, अ, लाइक इस Market में, परफेक्टली कॉम्पिटिटिव Market में जो सिंगल सेलर या सिंगल फर्म है वो कहलाते हैं प्राइस टेकर। ये बात आप याद रखेंगे। इस बाज़ार में फर्म्स की एक विशेषता कि under the perfectly competitive Market Single firms और single producer are called price taker. They are not price maker, लेकिन वो होते हैं प्राइस टेकर। प्राइस टेकर मतलब कीमत को लेने वाला। अकेला व्यक्ति कीमत को तय नहीं कर सकता, तो जो बाजार की कीमत चल रही होती है इस बाजार में सेलर उसी कीमत पर अपनी वस्तु को बेचता है, वो अपने से वस्तु की कीमत को तय नहीं कर पाता। और ये हमारे इस Market के almost last point of features में था, प्राइस टेकर होता है। समटाइम्स क्वेश्चन आता है आ, आपके एग्जाम में, आपसे पूछा जाता है कि क्यों एक फर्म या फिर सेलर परफेक्टली कॉम्पिटिटिव Market के अंदर प्राइस टेकर होता है, न कि प्राइस मेकर। तो आप उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं, जो भी मैंने यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करके बताया उस तरह से। अब हम मूव कर जाएंगे हमारे दूसरे टाइप ऑफ Market पर, जो कि है monopoly Market. Monopoly Market imperfect competition के अंदर आने वाला बाजार जहाँ पर ज़ीरो कंपटीशन होता है। इसको ज़ीरो कंपटीशन Market के नाम से भी जानते हैं, आप ऐसे भी बोल सकते हैं, a market at, uh, in which competition is zero. अब बात करेंगे कि मोनोपोली Market का क्या मतलब होता है और इस बाज़ार के क्या फीचर्स होते हैं, क्या विशेषताएं होती हैं। तो विशेषताओं से पहले मोनोपोली बाज़ार के बारे में ज़रा आप जान लो। इस नाम में दो वर्ड है, एक तो मोनो और दूसरा शब्द है पोली। ठीक है, मोनो शब्द का मतलब होता है, मोनो का मतलब होता है सिंगल, एक, ठीक है, और पोली का मतलब होता है कंट्रोल। पोली का मतलब होता है कंट्रोल। तो एक ऐसा बाजार जहां पर एक का अधिकार हो और बाजार में जो चीज़ है, क्या वस्तु, और वस्तु के अलावा उसकी कीमत, तो वस्तु की कीमत और वस्तु की मात्रा कितनी बेची जाएगी, किस कीमत पर बेची जाएगी, इसका पूरा का पूरा जो कंट्रोल है वो सिर्फ और सिर्फ एक व्यक्ति यानी कि एक सेलर के पास होता है। एक ऐसा बाज़ार जहाँ पर सेलर सिंगल हो, उस बाज़ार को हम मोनोपोली Market कहते हैं। इस बाज़ार में सिंगल सेलर है तो वो जो भी प्रोडक्ट बेचता है, जिस भी तरह की वस्तु को वो बेचता है, वो यूनिक होता है। यूनिक का मतलब हो गया इस Market में आपको किसी भी तरह का कोई सब्सटीट्यूट नहीं मिलेगा पूरे बाज़ार में। वस्तु जो भी आप इस Market में देखते हो उसका कोई ऑल्टरनेटिव ऑप्शन अवेलेबल नहीं होता है इस Market में, ठीक है। और इस तरह से ये Market आपका मोनोपोली Market कहलाता है। एग्जाम्पल की बात अगर हम करें तो इंडियन इकोनॉमी के अंदर मोनोपोली Market के तौर पर आप जो एग्जाम्पल ले सकते हैं वो इंडियन रेलवे का हो सकता है, क्योंकि इंडियन रेलवे जो है उसका, उसके ऊपर रेलवे सेक्टर जो है हमारा पूरा, उसका फुल कंट्रोल इंडियन गवर्नमेंट के पास है। तो सिर्फ पूरी इकोनॉमी में एकमात्र गवर्नमेंट ही है जिनके द्वारा रेल जैसी सुविधाएँ जो हैं वो उपलब्ध कराई जाती है। तो इंडियन रेलवे आपके मोनोपोली Market का एक एग्जाम्पल हो सकता है, आप इसको कंसिडर कर सकते हैं क्योंकि there is only one producer और you can say one owner पूरे की पूरी कंट्री के अंदर। अब बात करते हैं मोनोपोली Market की विशेषताओं के बारे में। हालाँकि हमने यहाँ पे पॉइंट्स में फीचर्स ही पढ़ा तो मीनिंग के तौर पर भी विशेषताएँ ही जाननी हैं। अब ज़रा डिटेल में हम इस Market के फीचर्स को डिस्कस करेंगे। और सबसे पहली विशेषता आपको मैंने पहले भी कहा था, किसी भी बाज़ार को बाज़ार बनाने के लिए वहाँ पर चार चीज़ों की मौजूदगी ज़रूरी है। सबसे पहले तो सेलर, और इस बाज़ार की पहली विशेषता यहाँ पर सिंगल सेलर मौजूद होता है। इस पूरे बाज़ार में आपको एकमात्र सेलर दिखेगा। और बाज़ार में दूसरे इम्पॉर्टेंट पर्सन की अगर हम बात करते हैं तो वो है बायर, खरीदार। और इस बाज़ार में आपको लार्ज नंबर में बायर्स देखने को मिलेंगे। तो एक ऐसा बाज़ार जहाँ पे सेलर सिंगल हो, बायर्स बहुत ज़्यादा मात्रा में हो, वो आपका मोनोपोली Market है। और यहाँ पर जो आ, सेलर है, ये सिंगल बोलने का क्या मतलब हुआ तो ज़रा समझोगे। यहाँ पे कोई इंडिविजुअल व्यक्ति भी हो सकता है, सिंगल मतलब कोई एक व्यक्ति, ठीक है, या फिर सिंगल के तौर पर कोई ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स भी किसी कंपनी को रन करा रहे हों या किसी तरह का कोई बिजनेस चला रहे हों तो वो भी मोनोपोली ही कहलाएगा। सिंगल ही हुआ, आपको बस ध्यान रखना है ओनरशिप का कि एक जैसी वस्तु या एक ही वस्तु को बनाने वाले कितने इंडस्ट्रीज़ हैं या फर्म्स हैं। तो जब हम बोल रहे हैं कि there is a single producer of a commodity under the monopoly market, तो he may be alone, he और she may be alone, और there may be a group of partners और अ जॉइंट स्टॉक कंपनी और अ स्टेट। मतलब सिंगल ओनरशिप के तौर पर एक व्यक्ति के पास अधिकार होगा वस्तु का, या फिर ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स के पास हो सकता है, पार्टनरशिप में हो सकते हैं, दो लोगों के पास अधिकार होगा एक ही वस्तु को बनाने का, तो वो भी मोनोपोली ही कहलाएगा। या ओलिगोपोली फॉर्म में रहेगा तो वो भी मोनोपोली है। या फिर ओलिगोपोली को मोनोपोली नहीं कह रही हूँ मैं, मैं बस बताना चाह रही हूँ कि कुछ आपके अगर पार्टनर्स हैं जो आपस में काम कर रहे हैं, चार पांच पार्टनर्स हैं और सारे मिलके एक कंपनी चला रहे हैं और कंपनी जो वस्तु बना रही है वो इकलौती है पूरे बाज़ार में, कोई और उसका सब्सटीट्यूट नहीं है, तो वो कंपनी मोनोपोली कहलाएगी। जहाँ पर ओनरशिप आप देखोगे कि एक व्यक्ति के हाथों तक नहीं है, वो एक व्यक्ति के अलावा भी अन्य लोगों के हाथों में है ओनरशिप। इस तरह से जॉइंट स्टॉक कंपनीज है या कोई स्टेट है, ये सब सब आपके मोनोपोली में सिंगल सेलर के अंदर आते हैं। बायर्स की संख्या लार्ज होती है, इसमें कुछ खास नहीं है। बायर्स आपके जनरली Market में अधिक मात्रा में होते ही है। Now about the product, इस पूरे बाजार में मोनोपोली Market में खासकर अगर हम वस्तु की बात करें तो जो वस्तु होती है वो यूनिक होती है। यूनिक बोलने का मतलब ये हुआ कि इस पूरे बाजार में आपको किसी भी तरह का क्लोज तो छोड़ो, सब्सटीट्यूट ही नहीं मिलेगा। मतलब अगर एक्स कमोडिटी है और वाई कमोडिटी है तो एक्स को अगर हम खरीदने जा रहे हैं, ये नहीं मिला तो हम ऑब्वियसली वाई को ऑप्ट करेंगे, लेकिन इस पूरे बाजार में कोई ऑप्शन ही नहीं है। You have only one commodity X. अब आपको खरीदना है एक्स तो खरीदो, अगर इसकी कीमत बढ़ भी गई, डिमांड घटाएंगे भी तो बहुत ज़्यादा डिमांड नहीं घटाएंगे because x इकलौता है। पूरे बाज़ार में एक्स बेचने वाले और फर्म्स नहीं हैं, ना ही उसका कोई क्लोज सब्सटीट्यूट है। जैसे इंडियन इकोनॉमी में मैंने आपको एग्जाम्पल दिया मोनोपोली का इंडियन रेलवे, तो इंडियन रेलवे जो है वो फेमस है एक बल्क कैरियर के तौर पर, एक ऐसा यातायात का साधन, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, जो कि एक साथ एक बार में बल्क में लोगों को one place to another place move करा पाता है, इसलिए इंडियन रेलवे इतना इम्पोर्टेंट है। अब अगर आप पूछ-, सोचोगे कि इंडिया में इंडियन रेलवे का कोई सब्सटीट्यूट क्यों नहीं है या कैसे नहीं है, है तो बसेस हैं, उससे भी तो हम ट्रैवल कर रहे हैं, या, अ, लाइक एयरवेज़ के बहुत तरीके हैं, वाटरवेज़ के बहुत तरीके हैं, तो वो है बिल्कुल, लेकिन उनका तरीका बिल्कुल अलग है। एयरवेज़ की बात, बात अगर हम कर रहे हैं, एरोप्लेन की बातें करोगे, वो हवाई मार्ग का इस्तेमाल कर रहा है, और इंडियन रेलवे जितना, not the Indian but rail जितना, वो एक साथ लोगों को एक जगह से दूसरी जगह पे लाना ले जाने का काम नहीं कर पाएंगे। बल्क कैरियर इंडियन रेलवे ही है। वाटरवेज की बात करोगे तो वो जल मार्ग पर चलने वाला साधन है, हव-, अ, पानी की जहाज हो गई तो बल्क में लोगों को ज़रूर एक जगह से दूसरी जगह लाता है, but not in the Indian economy. वो बस बीचेस में और आपके पोर्ट वाले एरियाज में ही काम करता है। तो अगर सड़क पर बल्क कैरियर के रूप में हम रेलवे की बात कर रहे हैं तो बिल्कुल ये सिंगल कंट्रोल के तौर पर काम कर रहा है, जिसका किसी भी तरह का कोई सब्सटीट्यूट विकल्प मौजूद नहीं है और इसलिए ये हमारा मोनोपोली है। इसको मैं एग्जाम्पल के तौर पे कंसिडर कर रही हूँ सो that कि आपको मोनोपोली के कॉन्सेप्ट समझ में आए। अब इस बाज़ार में एंट्री और एग्जिट, इस बाज़ार में नए फर्म्स के आने की मात्रा या नए फर्म्स की एंट्री और पुराने फर्म्स को एग्जिट होने पर रिस्ट्रिक्शंस होते हैं। इस Market में आप सोचोगे कि कोई भी नया फर्म Market में एंट्री ले सकता है, प्रोडक्ट बना सकता है और पुराना फर्म्स Market छोड़ के जा सकता है, तो इस Market में आपको इस पे प्रतिबंध दिखेगा। ये कंट्रोल में नहीं है। कहने का मतलब हुआ कि फ्री एंट्री और फ्री एग्जिट जैसी सुविधा आपको मोनोपोली Market में नहीं देखने को मिलेगी। अगर इंडिया में हम रेल की बात कर रहे हैं, मोनोपोली वो इसलिए है क्योंकि और किसी को रेल चलाने की या रेल बनाकर उसका कंट्रोल रखने की कि रेलवे ट्रैक लगा सकता है और कोई और वो भी रेल चला सकता है। अंबानी के पास बहुत पैसे हैं, टाटा ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज़ के बाद बहुत पैसे हैं, तो क्या वो लोग तो रेल तो खरीद ही सकते हैं और चला ही सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन इस Market में रिस्ट्रिक्शंस हैं और ड्यू टू सम रिस्ट्रिक्शंस वो Market में एंटर नहीं कर सकते हैं और इसीलिए मोनोपोली के तौर पर सरकार ही एकमात्र है, पब्लिक सेक्टर ही है जो कि इंडियन रेलवे का कंट्रोल रखती है। तो इस बाज़ार में हम क्लियरली देख पाते हैं कि there are some restrictions on the entry of new firms into the monopoly industry. Generally वहाँ पर आपको पेटेंट राइट्स या फिर एक्सक्लूसिव कंट्रोल देखने को मिलेगा टेक्निक पर या रॉ मटेरियल पर, कि आप जो सामान बना रहे हो वो जिस रॉ मटेरियल से बनता है उसको ख़रीदने में रिस्ट्रिक्शंस हैं। टेक्निक आप जिसका इस्तेमाल करके प्रोडक्शन कर रहे हैं तो वो आप उसका पेटेंट राइट आप ले लेते हैं। पेटेंट राइट का मतलब हो गया कंट्रोल, एक तरह का अधिकार जो कि सिर्फ आप ही के पास हो अगर आप मोनोपोली इंडस्ट्री में सिंगल सेलर के तौर पे काम कर रहे हैं तो। तो यहाँ पे रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, ठीक है, ये बात हम याद रखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है, इस Market में आपको एज अ सेलर जो प्रोडक्ट है और प्रोडक्ट का प्राइस है उस पर पूरा का पूरा कंट्रोल मिलेगा, नज़र आएगा। मोनोपोली बाज़ार में जो भी सिंगल सेलर है या जो भी इंडस्ट्री है मोनोपोली Market के अंदर, उनके पास फुल कंट्रोल होता है कि वो अपने प्रोडक्ट की कीमत को कुछ भी तय कर सकता है। फुल कंट्रोल से मतलब है whatever price Whatever price he or she wants to fix, they can fix. इस बाज़ार में जो भी मोनोपोली इंडस्ट्री है और उसके अंदर काम करने वाले लोग हैं तो वो अपने प्रोडक्ट की कोई भी कीमत तय कर सकते हैं, जो भी वो फिक्स करना चाहें, तय करना चाहें। अपने प्रोडक्ट के क्वालिटी, क्वांटिटी और सबसे इम्पॉर्टेंट उसके प्राइस पर full control, full control over price होना चाहिए। यहाँ पे प्राइस के ऊपर फुल कंट्रोल होता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है, इस Market में आप देखते हो या आप देख पाओगे कि जो मोनोपोली है, अगर उनको फ़ायदा समझ में आता है, अगर उन्हें फ़ायदा समझ में आता है और उन्हें मौका भी मिलता है, तो वो ना प्राइस को डिस्क्रिमिनेट कर पाते हैं। प्राइस का डिस्क्रिमिनेशन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। प्राइस डिस्क्रिमिनेशन बोलने का मतलब हुआ डिफरेंट प्राइस, डिफरेंट प्राइसेस वसूले जा सकते हैं इस बाज़ार में आपके द्वारा as a monopolist from different buyers, अलग-अलग खरीदारों से अलग-अलग कीमतें वसूली जाने की प्रवृत्ति आपको इस बाज़ार में देखने को मिलती है। एक ऐसा टाइप ऑफ Market है जहाँ पर मोनोपोली, चूँकि उसके पास पूरा अधिकार है, पूरा कंट्रोल है, अधिकार से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उसके पास फुल कंट्रोल है, एंड ड्यू टू that एक मोनोपोली ना अपने प्रोडक्ट की कीमत को अलग-अलग बायर से अगर अलग-अलग वसूलना चाहे तो वो ये कर पाता है। क्योंकि इस Market में अगर आप और भी फीचर्स की बात करोगे तो परफेक्ट नॉलेज नहीं है लोगों को, सिंगल सेलर है, वो जो वस्तु बेच रहा है क्या क्वालिटी का बेच रहा है, किस तरह से वो वस्तु की कीमत को तय कर रहा है, ये बात हर एक लार्ज नंबर ऑफ बायर्स को मालूम नहीं है, जिसके कारण बायर्स को नहीं पता होने पर, अ, मोनोपोली जो है उसको ये मौका मिल जाता है कि वो अलग-अलग बायर से अलग-अलग कीमत वसूले और अपने प्रॉफिट को मैक्सिमम करने की कोशिश कर सकता है। तो प्राइस डिस्क्रिमिनेशन जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। प्राइस डिस्क्रिमिनेशन का मतलब हुआ अलग-अलग लोगों से, अलग-अलग बायर से अलग-अलग कीमतों को वसूलना, और इस तरह से मोनोपोली Market के ऑलमोस्ट सारे फीचर्स हमारे यहाँ पर होते हैं समाप्त। और इन फीचर्स को डिस्कस करते हुए हमें ये पता चलेगा कि एक मोनोपोलिस्ट या फिर सिंगल फर्म अंडर मोनोपोली कहलाता है प्राइस मेकर।
इस बाज़ार की एक विशेषता, जैसे परफेक्टली कॉम्पिटिटिव Market में हमने क्या देखा था कि under that market single firm price taker होता है। इस बाज़ार में आप देखोगे कि जो मोनोपोलिस्ट है वो प्राइस मेकर है। प्राइस मेकर बोलने का मतलब हुआ कि वो अपनी वस्तु की कीमत कुछ भी तय कर सकता है, जो भी वो तय करना चाहे। उसके पास पूरा अधिकार है, वो कीमत को वही रखे जो बाज़ार में चल रहा है, ऐसी कोई पाबंदी नहीं है, because वो सिंगल ओनर है, सिंगल सेलर है। और इस तरह से मोनोपोली Market के ऑलमोस्ट सारे फीचर्स हमारे यहाँ पर हो गए हैं समाप्त। और अब मोनोपोली Market को समझ जाने के बाद हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट टाइप ऑफ Market पर, जो कि लास्ट टाइप ऑफ Market होगा जो हमें डिस्कस करना है। उसमें लास्ट टाइप ऑफ Market होगा जो कि है मोनोपोलिस्टिक कॉम्पिटिटिव Market. देख लीजिए मोनोपोली Market को ज़रा। मोनोपोली का प्राइस मेकर होने के पीछे का कारण है कि उनके वस्तु का कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। सब्सटीट्यूट इसलिए नहीं है because वो सिंगल है। सारी बातें घूम कर एक ही बात पर आ रही है और आपको ये किसी भी तरह से बार-बार अलग-अलग डायरेक्शन में जाते हुए हम सिंगल सेलर वाली बात पर आ रहे हैं, because आप किसी भी तरह से इसको पढ़ोगे, ये बात आपको ध्यान में रखनी है कि due to the single ownership इस Market में किसी भी तरह की वस्तु की कीमत, उसकी मात्रा, क्वालिटी, क्वांटिटी, पैकेजिंग, सबका कंट्रोल मोनोपोली के पास होता है। तो वो जो तय करना चाहे वो तय कर सकता है। लेकिन ये बात का भी ध्यान रखें कि मोनोपोली जो मर्जी है वो कर सकता है, लेकिन ये बात एक मोनोपोली को भी मालूम है कि अगर उसने वस्तु की कीमत अधिक तय करी तो मेरे प्रोडक्ट की क्वांटिटी कम बिकेगी, और अगर मैंने कम दाम रखा तो मेरी वस्तु ज़्यादा बिकेगी। ये बात मोनोपोली को मालूम होती है, तो वो अपने प्रोडक्ट की कीमत को कुछ इसी तरह से तय करते हैं इस बाज़ार के अंदर। तो इन्वर्स रिलेशनशिप आपको इस Market के प्राइस, वस्तु के प्राइस और क्वांटिटी में भी देखने को मिलेगी। Next type of market is monopolistic competitive market, a type of market which is, which has a mixed features of perfectly competitive market and monopoly market. ये एक ऐसा टाइप ऑफ Market है जहाँ पर आपको परफेक्टली कॉम्पिटिटिव Market की भी विशेषताओं का पता चलेगा, मतलब वो भी दिखाई पड़ेंगी आपको, और मोनोपोली Market की क्या विशेषता होती है आपको ये भी यहाँ पर नज़र आएगा। इस Market में अगर हम इसके मीनिंग की बात कर रहे हैं तो ये एक ऐसा फॉर्म है Market का जहाँ पर बहुत ज़्यादा सेलर्स होते हैं, ठीक। मीनिंग की बात अगर हम करें तो इस बाज़ार में आपको लार्ज नंबर ऑफ सेलर्स देखने को मिलेंगे और इस Market के जितने भी सेलर्स हैं वो सारे सेलर अपने अपने प्रोडक्ट के मोनोपोली होते हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि एक ऐसा टाइप ऑफ Market है जहाँ पे जितने सेलर्स हैं वो सब अपने अपने आप में मोनोपोली हैं और उनके बीच में कंपटीशन आपको दिखाई पड़ेगा, उनके बीच में प्रतियोगिता है। अब कंपटीशन क्यों होती है? क्योंकि इस बाज़ार में इस कंपटीशन का कारण है कि जो प्रोडक्ट आपको इस Market में देखने को मिलेगा, चूँकि मोनोपोली है तो उनका प्रोडक्ट यूनिक तो होता ही है, लेकिन प्रतियोगिता इसलिए होती है क्योंकि इस बाज़ार में प्रोडक्ट्स के क्लोज सब्सटीट्यूट यानी कि कंज्यूमर्स के पास ऑप्शंस अवेलेबल होता है and due to the availability of close substitute goods इस Market में प्रोडक्ट और प्रोडक्ट के सेलर के बीच में कंपटीशन होता है और उस कंपटीशन में के कारण जो बाज़ार का एक फॉर्म तैयार हो जाता है वो कहलाता है मोनोपोलिस्टिक कॉम्पिटिटिव Market. ये इसका एक एग्जाम्पल अगर मैं दूं तो मोनोपोलिस्टिक कॉम्पिटिटिव Market आपका वही Market है जिससे आप और मैं बिलोंग कर रहे हैं। जो जनरल Market हम अपने डेली लाइफ में देखते हैं वही general Market monopolistic competitive Market का एक फॉर्म है। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम ले लें टूथपेस्ट, तो टूथपेस्ट एक प्रोडक्ट है, इसको बनाने की बड़ी सारी कंपनी है, लाइक क्लोजअप है, पेप्सोडेंट है, सेंसोडाइन है, आपके, अ, पतंजलि के बहुत सारे टूथपेस्ट आते हैं, ठीक है। तो वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट आपको टूथपेस्ट में ही दिखेगा। अब क्लोजअप अपने आप में एक तरह का मोनोपोली है, क्लोजअप बनाने वाली दूसरी कंपनी और नहीं है। क्लोजअप के तौर पर जो टूथपेस्ट आपको मिलता है वो यूनिक है। सेंसोडाइन के तौर पर जो टूथपेस्ट हमें मिलता है वो अपने आप में यूनिक है। पतंजलि का प्रोडक्ट अपने आप में यूनिक है। लेकिन अगर हम गौर कर रहे हैं तो ये सब के सब तो टूथपेस्ट है। अगर हमें कोलगेट चाहिए, टूथपेस्ट चाहिए और हम कोलगेट लेने गए Market में, कोलगेट नहीं मिला, हम क्लोजअप ले सकते हैं, क्लोजअप नहीं मिला सेंसोडाइन ले सकते हैं, ये नहीं मिला पतंजलि ले सकते हैं। तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं आपके पास और ये कहलाता है मोनोपोलिस्टिक कॉम्पिटिटिव Market. अब जल्दी से बात करेंगे कि इस Market के क्या-क्या फीचर्स हैं like all the other markets, and then हम बढ़ेंगे आगे। मोनोपोलिस्टिक कॉम्पिटिटिव Market की बात करो या किसी भी Market की बात करो, मेन फीचर्स तो आपको वही चार फैक्टर्स के बेसिस पर देखना है।
फीचर्स, विशेषताएं। सबसे पहली विशेषता है इस Market में आपको large number of sellers and buyers देखने को मिलेंगे। एक ऐसा बाजार जहाँ पे सेलर्स की संख्या भी अधिक होती है, बायर्स की संख्या भी अधिक होती है। ये सेम फीचर्स हमने परफेक्टली कॉम्पिटिटिव Market में भी पढ़ा था। तो क्या यहाँ पर भी सेलर्स की संख्या लार्ज नंबर बोलने का मतलब हुआ अनलिमिटेड? नहीं, यहाँ पर जो सेलर्स की संख्याएं हैं वो सीमित होती है, वो इतनी होती है कि काउंटेबल है। परफेक्टली कॉम्पिटिटिव Market में वो अनकाउंटेबल नंबर्स में होते थे, बट यहाँ पर each firm has a limited share of the Market. हर एक फर्म, हर एक सेलर के पास, अ, लिमिटेड शेयर है बाजार में, वो वस्तु की अंधाधुंध सप्लाई नहीं कर सकता, और बायर्स तो खैर लार्ज नंबर में होते ही है। तो सबसे पहला feature large number of buyers and sellers. इस Market में जो प्रोडक्ट होता है वो आपको डिफरेंट मिलता है। प्रोडक्ट डिफ्रेंसिएशन की क्वालिटी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। प्रोडक्ट डिफरेंट यानी कि यूनिक होते हुए भी, डिफरेंट होते हुए भी एक दूसरे से सिमिलर होते हैं इन देयर यूजेबिलिटी। उपयोगिता के आधार पर वस्तुएं आपस में समान होती हैं, लेकिन बावजूद उसके वो एक दूसरे से बिल्कुल अलग होती हैं, यूनिक होती हैं, डिफरेंट होती हैं। यहाँ पर जैसे मैं आपको एग्जांपल दे रही थी, प्रोडक्ट डिफरेंट किस किस आधार पर होती है, तो प्रोडक्ट का shape, size, colour, taste, weight, इस सभी मामलों में आपको यहाँ पर प्रोडक्ट जितने भी देखने को मिलेंगे वो एक दूसरे से अलग होते हैं। तो डिफ्रेंशिएशन आपको प्रोडक्ट में देखने को मिल जाता है। अलग-अलग सेलर मोनोपोली है, अब वो अपने अपने प्रोडक्ट की किसी भी तरह की पैकेजिंग के लिए, उसकी क्वालिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है, और वो कोशिश करता है कि उनका प्रोडक्ट दूसरे सेलर के प्रोडक्ट से बिल्कुल अलग हो। और इस तरह से आपको इस Market में सिमिलर प्रोडक्ट मिलते हैं, लेकिन फिर भी वो एक दूसरे के बिल्कुल आइडेंटिकल नहीं होते हैं। ठीक है, सिमिलर बोलने का मतलब यहाँ पे हुआ नॉट आइडेंटिकल, हूबहू सेम टू सेम नहीं होंगे, उनकी यूजेबिलिटी एक जैसी होगी बट वो एक दूसरे से अलग होंगे। ये है इस प्रोडक्ट, इस Market में प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन। नाउ इस Market में अगर हम बात कर रहे हैं अगले फीचर की, तो that is, uh, प्राइस, तो इस Market में भी ना मोनोपोली जो है वो अपने अपने प्रोडक्ट का ओनर है, तो कीमत को वो कुछ भी तय कर सकता है, व्हाटएवर। जैसे मोनोपोली Market में एक मोनोपोलिस्ट किसी भी तरह की कीमत को तय कर सकता था, ठीक उसी तरह से मोनोपोलिस्टिक कॉम्पिटिटिव Market में भी कीमत को तय करने का जो अधिकार है वो कम्प्लीटली एक सेलर के पास होता है और वो किसी भी तरह की कीमत को तय कर सकता है। लेकिन यहाँ पर आपको याद, याद दिला दूँ, इस Market में भी आपको इन्वर्स रिलेशनशिप नज़र आएगा between the price and quantity. मतलब एक मोनोपोलिस्टिक कॉम्पिटिटिव Market के सेलर को भी मालूम है कि अगर मुझे ज़्यादा बेचना है तो कीमत कम करनी पड़ेगी और कम बेचना है तो मैं महंगा बेच सकता हूँ। इस तरह से आपको इस बाज़ार की ये विशेषता दिखेगी। नेक्स्ट पॉइंट है, इस Market में प्राइस के साथ बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट नहीं होता है क्योंकि प्रोडक्ट एक दूसरे से यूजेबिलिटी में सिमिलर होते हैं। तो इस Market का एक बड़ा ही डिफरेंट और वियर्ड और अनोखा फीचर है कि यहाँ पर प्राइस के बेसिस पर वस्तुओं को डिफ्रेंशिएट न करके नॉन प्राइस कंपटीशन जैसी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। नॉन प्राइस कंपटीशन मतलब हो गया कि यहाँ पर बायर्स को अट्रैक्ट करने के लिए जो सेलर्स होते हैं वो कई तरह के पैंतरे कर सकते हैं सेलर्स को, बायर्स को सिर्फ अट्रैक्ट करने के लिए, अपने प्रोडक्ट की तरफ उनका रुझान बढ़ाने के लिए वो डिस्काउंट वगैरह देते हैं, रिप्लेसमेंट की सुविधा देते हैं। हम बहुत सारे प्रोडक्ट ये देख करके भी लेते हैं कि भाई कीमत सेम है लेकिन इस प्रोडक्ट में हमको रिप्लेसमेंट की सुविधा मिल रही है कि अगर ख़राब हो गया तो हमें रिप्लेस कर देंगे, तो हम वो वाली वस्तु खरीद लेते हैं, ना कि वो वाली जिसमें रिप्लेसमेंट की सुविधा नहीं है। तो ये भी एक तरह का प्रतियोगिता है जो कीमत के आधार पर नहीं हो रहा है लेकिन नॉन प्राइस कंपटीशन के अंदर वो आएगा। डिस्काउंट वगैरह मिलता है, प्रोडक्ट की कीमत सेम है, एक्स और वाई दोनों अलग हैं, रिप्लेस कर सकते हैं एक दूसरे को, सब्स्टिट्यूट है, एक्स पर डिस्काउंट मिलेगा, वाई पर नहीं मिलेगा, हम एक्स को खरीदेंगे। ये भी एक तरह का स्कीम ही है जो कि सेलर्स अपने बायर्स को अट्रैक्ट करने के लिए देते हैं। गिफ्ट वगैरह आपको मिलता है कि आप एक्स खरीदोगे उसके साथ जो है वो आपको वाई गिफ्ट के तौर पर फ्री मिलेगा, तो हम एक्स के परचेज को थोड़ा बढ़ा देंगे। तो ये सब तरह की सुविधाएं आपको मिलती हैं। डिस्काउंट सेल वगैरह लग जाता है, सेल सर्विस होता है, बहुत सारे, बहुत सारी सुविधाएं हैं जो नॉन प्राइस के अलावा भी एक सेलर अपने प्रोडक्ट को दूसरे प्रोडक्ट से डिफरेंट बनाते हुए देता है। अब आप क्लोजअप ही लेने गए हो, नहीं आ, मिल रहा है, लेकिन आपको पता चला सेंसोडाइन पर थोड़ा सा डिस्काउंट है, इसकी सर्विस बढ़िया है, ये बढ़िया चल रहा है, तो आप सेंसोडाइन लेकर आ जाओगे। ऑल्दो दोनों की कीमत लगभग लगभग सेम सेम होगी, बट फिर भी आप क्लोजअप की जगह पे सेंसोडाइन लेने लेकर के घर आ जाओगे। सेंसोडाइन लेने गए हो, पतंजलि पे पता चला कि गिफ्ट है, दो पेस्ट खरीदो एक फ्री मिलेगा। सेंसोडाइन के लिए जितनी कीमत आपको देनी पड़ी है, पतंजलि के लिए थोड़ी ज़्यादा देनी पड़ेगी और फ्री में गिफ्ट मिल जाएगा, तो आप वो प्रोडक्ट लेकर आ जाओगे। इस तरह से इस Market में कीमत के अलावा अन्य आधार पर, मतलब दूसरे तरीके से भी कंपटीशन प्रोडक्ट के बीच में सेलर्स कर रहे होते हैं। उसके अलावा जो अदर फीचर्स हैं, जैसे कि इस Market में भी फ्रीडम है एंट्री और एग्जिट के लिए, नए फर्म्स Market में आ सकते हैं और पुराने फर्म्स Market को छोड़ करके जा सकते हैं। यहाँ पर आ, किसी तरह का कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, ठीक है, तो फर्म्स आ सकते हैं, जा सकते हैं। इस Market में आपको लैक ऑफ मोबिलिटी देखने को मिलेगी अमंग द फैक्टर्स. जितने भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन हैं, लैक ऑफ मोबिलिटी आपको उनमें नज़र आएगी। एक इंडस्ट्री के फैक्टर्स दूसरी इंडस्ट्री में जा कर के काम नहीं कर पाएंगे। जैसे परफेक्टली कॉम्पिटिटिव Market में परफेक्ट मोबिलिटी थी, यहाँ पर मोबिलिटी की कमी होती है क्योंकि प्रोडक्ट ऑफ कोर्स एक दूसरे से काफ़ी अलग होते हैं, तो उनको बनाने में जो इनपुट्स यूज़ किए जाते हैं वो भी समटाइम्स डिफरेंट होते हैं, जो कि एक इंडस्ट्री से दूसरे इंडस्ट्री के लिए हंड्रेड परसेंट रिप्लेसेबल नहीं होते हैं। इस Market में बायर्स को Market की परफेक्ट नॉलेज भी नहीं होती है। Lack of knowledge regarding the product, quality, price, packaging, और due to this feature lack of knowledge के ही कारण इस Market में भी एक सेलर जो है वो प्रोडक्ट के अलावा प्राइस डिफ्रेंसिएशन कर पाता है। कई बार आप ये देखोगे कि एक सेलर जो है वो एक दूसरे बायर से कुछ और दाम पर और तीसरे बायर से कुछ और दाम पर वस्तु को बेच देता है। वो इसलिए कर पाता है क्योंकि इस बाज़ार में परफेक्ट नॉलेज की कमी है, आ, लोगों को सब कुछ नहीं पता है। हमें मालूम है कि टूथपेस्ट, हमें कुछ टूथपेस्ट के ब्रांड्स पता हैं और उनके नाम पता हैं, बट रियलिटी में इनके अलावा भी बहुत सारे हैं, तो मे बी कुछ ऐसे हैं जो हमें पता नहीं है। तो अगर हम कुछ और लेने जाएं तो उस पर उसका सेलर हमसे कुछ और दाम वसूल ले या डिफरेंट कर ले, मुझसे कुछ और ले ले, आप जाओ खरीदने तो आपको कुछ और दाम में दे दे। तो ये सब यहाँ पर देखने को मिलता है, which is called price differentiation. और इसी के साथ हमारे सारे points of features under the monopolistic competitive Market यहाँ पर होते हैं समाप्त। इसी के साथ monopoly Market and monopolistic competitive Market के फीचर्स हमने डिस्कस कर लिया है। आज के क्लास को यहाँ पे वाइंड अप करूँगी मैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग डिफरेंट Market के अंदर प्राइस एंड आउटपुट का डिटर्मिनेशन कैसे होता है on the basis of their features, ये आपको याद रखना है, इन सबको आपको याद रखना है, समझ लेना है अच्छे से। अब इनके आधार पर हम कीमत और वस्तु की मात्रा कितनी बेची जाएगी इसका निर्धारण सीखेंगे, डिटर्मिनेशन सीखेंगे with the help of graph. Thank you.